राधे राधे दोस्तों, आपका अपने चैनल Puja Path Upay में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि आपकी भी puja की अलमारी छोटी है तो आप भी इस वीडियो को देख करके अपनी अलमारी को बड़ा करा सकते हैं, जिससे कि उसमें काफ़ी स्पेस बन जाए और अच्छे से आप उसमें प्रभु को विराजमान कर सकें। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने अपनी puja की अलमारी को कैसे बड़ा करवाया है। पहले मैं सामान रखने के लिए परेशान होती थी, क्योंकि यहाँ पर माता को मैंने विराजमान कर रखा है, तो आगे यहाँ पर जब मैं कुछ रखती थी ना तो नीचे गिरने का डर रहता था, और अब वो परेशानी बिल्कुल दूर हो चुकी है और ज़्यादा कुछ नहीं कराना पड़ा है, बस थोड़ी देर में मेरी ये परेशानी दूर हो गई है। तो मैं आपको अभी दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों, मैंने ये लगवा लिया है गिलास। तो अब मैंने अपने लाफिंग बुद्धा यहाँ पर विराजमान कर दिए हैं। इनको घर में रखना बहुत अच्छा माना जाता है। और एक गिलास मैंने लगवाया है अपने ऊपर वाली अलमारी में, जिसमें मैं अपने कान्हा जी को, राधा जी को विराजमान करके रखती हूँ। अब मैंने अपने भगवान जी को दो जगह रखा है, जिसे मैं भोग भी दो जगह लगाती हूँ, क्योंकि shiv परिवार में जो है तुलसी दल का भोग नहीं लगता है, लेकिन हमारे ठाकुर जी को तुलसी दल का ही भोग लगता है। तो इस वजह से मैंने दो जगह भगवान जी को रखा है अलग-अलग, दो जगह ही मैं भोग भी अलग-अलग लगाती हूँ। एक जगह तुलसी दल का और एक जगह मैं बिना तुलसी दल का भोग लगाती हूँ। पहले मैं इस मटकी को, भगवान की को उधर रखती थी, जिससे कि इसका मुझे डर रहता था कि कहीं गिर ना जाए, लेकिन अब ये दिक्कत बिल्कुल भी नहीं है। देखो, मैंने इसमें भी ग्लास लगवा लिया है और नीचे वाली में भी ग्लास लग गया है। और मैं आपको आगे दिखा रही हूँ कि ये ग्लास किस तरीके से आसानी से लग जाता है। अब आप देखिएगा पूरे मेरे भगवान जी कितने अच्छे से रख गए हैं, अच्छे से उनको आसन मिल गया है। अब किसी भी चीज़ के गिरने का हमें बिल्कुल भी डर नहीं लगता है। और जब त्योहार वगैरह होते हैं तो बहुत ज़्यादा चीज़ें जब भगवान पे हम चढ़ाते हैं ना, तो उसके लिए आप यहाँ पर आराम से चढ़ा सकते हैं। मैं भी यहाँ पर सारी चीज़ें रख करके आराम से भोग, आरती, puja और भी कई चीज़ें एक्स्ट्रा हो जाती हैं त्योहार के दिन, तो वो आराम से रखी जा सकती हैं।
दोस्तों, आपको मंदिर का स्पेस बढ़ाने का ये मेरा आइडिया कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा सजेशन जरूर दीजिएगा। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे।